हर साल 2 अक्टूबर को gandhi jayanti मनाई जाती है। इस दिन बापू का जन्म हुआ था। लोग गांधी जी को प्यार से बापू कहकर पुकारते हैं। यह दिन बापू को याद कर उनके पद चिन्हों पर चलने का है। गांधी जी कहा करते थे कि अहिंसा और सत्य की राह पर चलने वाला व्यक्ति बड़ी से बड़ी बाधा पार कर लेता है। असत्य कितना भी ताकतवर क्यों ना हो, अंत में जीत सत्य की होती है। गांधी जी ने महज सत्य और अहिंसा के पथ पर चलकर देश को अंग्रेजों से मुक्ति दिलाई। उनके विचार आज भी युवाओं के लिए प्रेरणादायक हैं। आइए गांधी जी के जन्म दिवस पर अनमोल विचारों को जानते हैं। बापू के अनमोल विचार। पहला, ताकत शारीरिक शक्ति से नहीं बल्कि यह अदम्य इच्छा शक्ति से आती है। दूसरा, हम जो करते हैं और हम जो कर सकते हैं, इसके बीच का अंतर दुनिया की ज्यादातर समस्याओं के समाधान के लिए पर्याप्त होगा। तीसरा, आपको मानवता में विश्वास नहीं खोना चाहिए। मानवता एक सागर के समान होती है। सागर की कुछ बूंदें गंदी हो जाने से पूरा सागर गंदा नहीं होता। चौथा, हमारी मासूमियत जितनी बड़ी होती है, हमारी ताकत उतनी ही बड़ी होती है और हमारी जीत को मजबूत करती है। पांचवा, पृथ्वी सभी मनुष्यों की जरूरत पूरी करने के लिए पर्याप्त संसाधन प्रदान करती है, लेकिन लालच पूरी करने के लिए नहीं। छठवां, आपको मानवता में विश्वास नहीं खोना चाहिए। मानवता एक समुद्र है। अगर सागर की कुछ बूंदें गंदी हैं तो पूरा सागर गंदा नहीं हो जाता है। सातवां, विश्व के सभी धर्म भले ही और चीजों में अंतर रखते हों, लेकिन सभी इस बात पर एक मत हैं कि दुनिया में कुछ नहीं, बस सत्य जीवित रहता है। आठवां, एक निर्धारित लक्ष्य और कभी न बुझने वाले जोश के साथ अपने मिशन पर काम करने वाला शरीर ही इतिहास के पाठ्यक्रम को बदलता है। नौवां, आपकी मान्यताएं आपके विचार बन जाते हैं, आपके विचार आपके शब्द बन जाते हैं, आपके शब्द आपके कार्य बन जाते हैं, आपके कार्य आपकी आदत बन जाते हैं, आपकी आदतें आपके मूल्य बन जाते हैं, आपके मूल्य आपकी नियति बन जाती है। दसवां।
जब मैं निराश होता हूँ, मैं याद कर लेता हूँ कि समस्त इतिहास के दौरान सत्य और प्रेम के मार्ग की ही हमेशा विजय होती है। कितने ही तानाशाह और हत्यारे हुए हैं और कुछ समय के लिए वो अजेय लग सकते हैं, लेकिन अंत में उनका पतन होता है। इसके बारे में सोचो हमेशा। Bureau report, Deswa news. सिर्फ खबर दिखाना Deswa News का मकसद नहीं, Deswa News की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए। Deswa News पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना न भूलें।